हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Once again welcome to our channel beat the NEET. और आज से एक नए तरह के वीडियो का स्टार्ट होने वाला है। आप लोग पीछे स्क्रीन पे देख सकते हैं, that is the unit 1 diversity in the living organism, जिसमें आपके चार चैप्टर्स आ रहे हैं, the living world, sorry the living world, biological classification, plant kingdom, animal kingdom. तो ये चारों चैप्टर्स इस यूनिट के अंदर में आएंगे और ये वीडियोस जो बनने वाले हैं वो आपके new NCERT के एक्सप्लेनेशन बेस्ड वीडियोस होंगे, जिसमें मैं आपके उन क्वेश्चंस को भी बताऊंगी जहां से क्वेश्चंस जिन पैराग्राफ से ज़्यादा पूछे गए हैं। आपको मालूम है किसी चैप्टर में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, उस चैप्टर के उस पोर्शन को पहचानना जहां से क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगर आप ये रिकॉग्नाइज करना सीख गए कि चैप्टर के किस पोर्शन से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं और किस चैप्टर से बहुत ही रेयरली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो आपका आधा काम समझ लीजिए प्रिपरेशन का हो गया, क्योंकि तब आप फिर सिर्फ और सिर्फ फोकस करेंगे उस पोर्शन पे जहां से आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे जो मैं आप लोगों को चैप्टर का एक्सप्लेनेशन दूंगी, इसमें मैंने ऑलरेडी पहले ही हाईलाइट कर दिया है आप लोगों का टाइम बचाने के लिए कि मैं सीधे आप लोगों को वो हाईलाइटेड पोर्शन ही एक्सप्लेन करने वाली हूँ जहाँ से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। बाकी जो पैराग्राफ में आपकी लाइंस जो हैं वो आप लोग अगर वन टाइम टू टाइम्स भी रीड करके जाएंगे तो भी आपके लिए सफिशिएंट होगा, लेकिन जो एक्सप्लेनेशन जहाँ से डीप मीनिंग निकल के आ रहे हैं, जहाँ से घुमा के क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं आपके बोर्ड में as well as NEET exam में, उन पैराग्राफ्स को, उन लाइन्स को मैं आप लोगों को कंप्लीटली एक्सप्लेन करूंगी। साथ ही साथ ये भी मैं आपको बताऊंगी कि कहां से किस ईयर में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा, बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। अगर आप इसे एंड तक देखते हैं तो डेफिनेटली आपका जो चैप्टर है वो कंप्लीटली आज के आज अभी के अभी प्रिपेयर हो जाएगा। और एक मैसेज है मेरा उन सारे बच्चों के लिए जो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और वो वीडियोस को देख रहे हैं, तो बेटा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब बहुत सारे ऐसे वीडियोस आने वाले हैं जो आपके board exam as well as आपके NEET एग्जाम में प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। जिन बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम का लिंक नहीं ज्वाइन किया है वो मेरे टेलीग्राम का लिंक मैंने आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग उस पर क्लिक करके उसको फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए। और अगर आप लोग कुछ चेंजेस या कुछ एडिशनल चीज़ें चाहते हैं इस तरह के एक्सप्लेनेशन वाले वीडियो में, तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए जल्दी से टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और जल्दी से स्टार्ट करते हैं अपनी इस नई सीरीज़ को। तो हमारी जो फर्स्ट यूनिट है that is the diversity in the living world. आप सभी बच्चे अगर NCERT अपनी लेकर के बैठे हो तो बच्चों इन लाइंस को अंडरलाइन करते जाएं और जो चीज़ें मैं आपको बताती जा रही हूँ उसको NCERT पर ही आप अपना छोटा-छोटा सा लिख लें, ताकि जब आप रिवाइज करेंगे तो आपको ईजिली वहाँ पे ये मिल जाएगा। नेक्स्ट आपका है ये पैराग्राफ बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे कई बार क्वेश्चंस आपके आ चुके हैं, तो ये पैराग्राफ में ये लाइन आपकी इंपॉर्टेंट है। Ernst Mayr, right, Ernst Mayr born on fifth of July 1904, इनका डेफिनेटली ईयर नहीं पूछा जाता है, लेकिन फिर भी आप एक बार इसको देख करके रखिए। इन कैम्पटन जर्मनी, जर्मनी में पैदा हुए थे और जर्मनी में कहाँ पे पैदा हुए थे, that is in Kempten.
The Harvard University evolutionary biologist थे, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है यहाँ पे, who has been called the Darwin of twentieth century, इनको ट्वेंटियथ सेंचुरी का डार्विन कहा गया। अब इन्होंने इसके अलावा और क्या काम किया? इन्होंने इसके अलावा जो काम किया that is he also pioneered the currently accepted definition of biological species. इन्होंने जो अभी के टाइम पे हम बायोलॉजिकल स्पीशीज़ की डेफिनेशन को पढ़ते हैं वो इन्हीं ने बताई थी, जिसको हम लोग आज तक पढ़ रहे हैं बायोलॉजिकल स्पीशीज़ की डेफिनेशन को। तो ये लाइन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस होल पैराग्राफ में ये लाइंस इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग हाईलाइट कर लीजिए और कहीं एक जगह पे लिख लीजिए। बाकी अब आपका चैप्टर शुरू हो जा रहा है और इस कंप्लीट चैप्टर में, इस कंप्लीट होल पैराग्राफ में जो इंपॉर्टेंट लाइन है आपकी, that is the only one, what is living. अगर आप लोगों ने पुरानी NCERT देखी हो तो उस पुरानी NCERT में इस diversity in the living world इससे पहले काफ़ी सारे दो तीन पेज का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, तो वो मैं आप लोगों को एक समराइज फॉर्म में बता दे रही हूँ। यहाँ पे इन्होंने एक लाइन दे दी है कि व्हाट इज लिविंग, एक छोटा सा क्वेश्चन दे दिया व्हाट इज लिविंग। तो वहाँ पे लिविंग यानी कि लाइफ डिफाइनिंग क्या प्रॉपर्टीज थी और लाइफ को नॉन डिफाइन करने वाली क्या प्रॉपर्टीज थी उनके बारे में बताया गया। तो यहाँ पे अगर मैं यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स की बात करूँ, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपका कि ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन, तो, तो ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन अगर यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म के लिए पूछा जा रहा है तो ये दोनों ही एक दूसरे के लिए प्रोपोर्शनल है, यानी कि अगर रिप्रोडक्शन हो रहा है तो डेफिनेटली ग्रोथ भी हो रही है। ओके, अगर ग्रोथ हो रही है तो रिप्रोडक्शन भी हो रहा है, लेकिन ये ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन ये दोनों ही लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ग्रोथ सिर्फ ऐसा नहीं है कि आपका सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिज्म का फंक्शन हो, ग्रोथ आपके नॉन लिविंग में भी होती है, माउंटेन्स भी ग्रो होते हैं, राइट, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स भी आपके ग्रो होते हैं, यानी कि उसका मास भी बढ़ रहा है, उसका साइज भी बढ़ रहा है, तो that is a growth. So यहाँ पर ग्रोथ आपकी लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी नहीं है। इसके बाद आता है आपका रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन के लिए आपका जो बेस्ट एग्जाम्पल है दैट इज द म्यूल, खच्चर जिसे कहते हैं, वो आपके लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में इसीलिए नहीं आता क्योंकि वो रिप्रोडक्शन नहीं कर सकता, तो इसीलिए रिप्रोडक्शन एंड ग्रोथ इन दोनों को लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज में नहीं रखा गया है। अब बात आती है कि अगर ये नहीं है तो फिर लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज में हमारे पास में क्या क्या है। तो लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज में है हमारे पास में that is the cellular organisation, यानी कि अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है तो उसमें डेफिनेटली सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन होगा, तो यानी कि ये एक आपकी लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है। दूसरी हो गई आपकी कॉन्शियसनेस। अगर कोई ऑर्गेनिज्म कॉन्शियस है, इसका एग्जांपल मैं अभी आपको देती हूँ। कॉन्शियसनेस यहाँ पे अगर कोई पर्सन सपोज दैट कोमा में है तो क्या वो कॉन्शियस है या नहीं है? वो सराउंडिंग एनवायरनमेंट के लिए कॉन्शियस नहीं है, उसके आसपास से कौन जा रहा है वो उसको नहीं एक्सप्रेस कर पा रहा है, लेकिन उसकी बॉडी जो है वो कंप्लीटली केमिकल्स यानी कि मेडिकेशन को रिस्पॉन्ड कर रही है, तो that is a consciousness, right. So it means consciousness जो है वो आपकी लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी में आती है। इसके अलावा एक और प्रॉपर्टी है that is known as the metabolism.
मेटाबॉलिज्म से आपके कई बार क्वेश्चंस आ चुके हैं, तो ये तीनों ही आपकी लाइफ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको कहीं एक जगह पर लिख लीजिए और अपनी NCERT में इसको एक सेव कर लीजिए कि जहाँ से आप लोग इसको रिवाइज कर सके। मेटाबॉलिज्म क्या होती है? Metabolism is basically all the chemical reaction, each and every chemical reaction which is happening inside the living organism body. अब सपोज दैट आपकी मेटाबॉलिक रिएक्शन की किसी भी केमिकल रिएक्शन को हम टेस्ट ट्यूब में, लेबोरेटरी में परफॉर्म कर रहे हैं, तो वो लिविंग रिएक्शन के अंडर में आएगी या फिर नॉन लिविंग के अंडर में आएगी? वो आपकी आएगी लिविंग रिएक्शन के अंडर में। और ये लाइन आपकी NCERT में दी हुई है, पुरानी वाली में दी हुई है, लेकिन ये लाइन आपकी ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो यहाँ पर जो इस कंप्लीट पैराग्राफ का आपका जो सार आ रहा है समराइज फॉर्म में, वो आपका यही आ रहा है। लाइफ की डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज क्या है? That is the metabolism, cellular organisation and consciousness. और नॉन डिफाइनिंग प्रॉपर्टीज में आपकी आ गई ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन। इतना आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपकी एक लाइन इंपॉर्टेंट है, that the number of species that are known and described range between 1.7 to 1.8 million. ये आ चुका है आपके NEET एग्जाम में, क्वेश्चन पूछा जा चुका है कितनी स्पीशीज़ हैं, वहाँ पे आप लोगों को दिया हुआ है, तो ये नंबर आपको याद रखना है, that is 1.7 to 1.8 million species जो हैं अभी तक नोन है, डिस्क्राइब की जा चुकी हैं। आगे देखते हैं। अब इसके बाद जो आपकी इंपॉर्टेंट लाइन आती है वो आती है यहाँ से, हेंस वाले पैराग्राफ में, There is a need to standardize the naming of living organism such that a particular organism is known by the same name all over the world. अब फॉर एग्जाम्पल आपका कोई भी ऑर्गेनिज्म है, आप एक आम की बात कर लीजिए, आप एक लौकी की बात कर लीजिए, किसी भी सब्जी की बात कर लीजिए, हर जगह पे लोकल नेम्स अलग-अलग होते हैं। तो डेफिनेटली हमारी अपनी कंट्री में ही अलग-अलग एरियाज में अलग-अलग नेम है, तो बाकी के वर्ल्ड में क्या होगा, अलग-अलग कंट्रीज में तो और ज़्यादा डिफरेंस होगा। तो साइंटिस्ट के लिए सबसे मेन चुनौती ये थी कि वो एक साइंटिफिक नेम दें हर एक स्पीशीज़ को, जिससे कि वो ऑल ओवर वर्ल्ड में एक ही नाम से जानी जाए। तो यहाँ पे आपके लिए ये लाइन इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि there is a need to standardize the naming of living organism such that a particular organism is known by the same name all over the world. उस नाम से ही उसको सारे वर्ल्ड में जाना जाए। नेक्स्ट है फिर this process is called nomenclature. और जब हमने नेमिंग का ये सिस्टम बनाना शुरू किया तो इस कंप्लीट प्रोसेस को क्या कहा गया, that is known as a nomenclature. Obviously, nomenclature or naming is only possible when the organism is described correctly and we know to what organism the name is attached to. This is identification. But यहाँ पे एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि ऑर्गेनिज्म को अगर हम डिफाइन कर रहे हैं, किसी को नाम दे रहे हैं, तो इसका मतलब उस पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म के बारे में हमें सब कुछ पता होना चाहिए, तभी हम उस ऑर्गेनिज्म को एक प्रॉपर नाम दे सकते हैं, क्योंकि उसमें उसकी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन छुपी होती है उसके इंडिविजुअल नेम में। ये अभी मैं आपको आगे बताने वाली हूँ। हमारे पास जो मेनली दो थे, एक प्लांट्स और एक एनिमल। अब प्लांट्स के नेम को डिसाइड करने के लिए हमारे पास में क्या था, हमारे पास में था scientific names are for the plants based on the agreed principles and criteria which are provided in international Code for botanical nomenclature ICBN. अभी यहाँ पे क्या गलती करते हैं बच्चे वो मैं आपको बताती हूँ। दूसरा, जब एनिमल्स की बात आई तो उसको कौन डिसाइड करने के लिए था? International code of zoological nomenclature, that is ICZN। Simple सा क्वेश्चन आ जाता है ICBN एंड ICZN के फुल फॉर्म पे बेस्ड। बच्चे आराम से लिख करके आ जाते हैं फुल कॉन्फिडेंस के साथ और वो गलत हो जाता है। क्यों गलत हो जाता है? वो कंफ्यूज हो जाते हैं इस जगह पे। यहाँ पे प्लांट्स के केस में है आपका, ये देखिए, international code for botanical nomenclature, and in the case of ICZN यहाँ पे फॉर नहीं है, कोड ऑफ। यहाँ पे बहुत स्लाइट से डिफरेंट के साथ में आपको ऑप्शन दे देगा और आप उसी में कंफ्यूज होकर के उसको गलत कर देते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है, that is the code of zoological nomenclature and यहाँ पे ICBN में आपका कोड फॉर बोटानिकल नॉमेनक्लेचर है। तो ICBN एंड ICZN इन दोनों की फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ईच नेम, जब नाम दिया जाएगा तो उसमें क्या होगा? Each name has two components, the generic name and specific epithet. नाम जो दिया जा रहा है उसमें दो मेन कंपोनेंट होंगे, एक होगा कंपोनेंट वन, दूसरा होगा कंपोनेंट टू। जो पहला कंपोनेंट होगा उसको कहा गया है जेनेरिक नेम, राइट। जो दूसरा कंपोनेंट है उसको कहा गया है स्पेसिफिक एपिथेट। क्लियर? दो कंपोनेंट है, एक है जेनेरिक नेम, दूसरा है specific epithet. This system of providing a name with two components is called binomial nomenclature. कितने कंपोनेंट्स हैं? दो हैं, तो इसलिए इस नॉमेनक्लेचर सिस्टम को क्या कहा गया है? Binomial nomenclature. This naming system given by Carolus Linnaeus is being practiced by the biologist all over the world. और किसने ये दिया था बायोनोमियल नॉमेनक्लेचर? आपका दिया था कैरोलस लीनियस ने। ये भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट है ये साइंटिस्ट, आप लोगों को ये याद रखना है, कैरोलस लीनियस। तो यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट मार्क कर दे रही हूँ, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा और कहीं एक जगह पे आप लिख लीजिए। आगे बढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे एक एग्जाम्पल इन्होंने दिया है, वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास में। जो एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है that is the scientific name of mango is written as Mangifera indica. अब मैंगीफेरा इंडिका जो है दैट इज मैंगीफेरा इंडिका, ओके, ये नेम है एक मैंगो की वैरायटी का, फाइन। यहाँ पे जेनेरिक नेम क्या है हमारा? Mangifera is the generic name and indica is the specific epithet. Fine. Mangifera represent the genus while indica is a particular species और अ स्पेसिफिक एपिथेट। कंफ्यूज नहीं होना, दोनों सेम ही है।
अब यहाँ पे कुछ यूनिवर्सल रूल्स बना दिए गए नॉमेनक्लेचर के लिए ताकि ऑल ओवर वर्ल्ड में उन्हीं के बेसिस पे ही सारे नेमिंग की जाए। तो जो फर्स्ट रूल था, biological names are generally in Latin. किस लैंग्वेज में होते हैं? लैटिन में होते हैं एंड रिटन इन इटैलिक्स। लेकिन जब प्रिंटेड फॉर्म में लिखे जाते हैं तो हमेशा इटैलिक्स में लिखे होते हैं। आप ये देखिए यहाँ पे मैंगीफेरा इंडिका लिखा हुआ है ना, ये आपका इटैलिक्स में लिखा हुआ है, ठीक है। और लैंग्वेज कौन सी होती है? ये लैटिन है। सब नेक्स्ट पॉइंट है आपका, the first word in a biological name represent the genus while the second component denotes the specific epithet. जो फर्स्ट नेम है वो आपका क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? जीनस को रिप्रेजेंट कर रहा है। जो सेकंड है वो आपका स्पेसिफिक एपिथेट को रिप्रेजेंट कर रहा है। थर्ड रूल जो दिया गया, both the words in a biological name when the handwritten are separately underlined. जब हम इनको हाथ से लिख रहे हैं तो एग्जाम में याद रखिएगा, जब भी आपको लिखा हुआ है ऑप्शंस में या आप जाकर के एग्जाम में लिख रहे हैं तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको इसे सेपरेटली अंडरलाइन करना है, ना कि एक साथ अंडरलाइन कर देना है। सेपरेटली मैंगीफेरा भी होगा, सेपरेटली ये आपका इंडिका भी होगा। नेक्स्ट रूल आपका क्या है? फोर्थ रूल आपका कह रहा है कि the first word denoting the genus. First word हमारा क्या डिनोट कर रहा था मैंगीफेरा में? जीनस कर रहा था। And starts with a capital letter. यहाँ पे आपका मैंगीफेरा किससे स्टार्ट हो रहा है? कैपिटल एम से स्टार्ट हो रहा है। And while the specific epithet starts with a small letter, जबकि जो इंडिका था वो उसका आई आपका स्मॉल लेटर से स्टार्ट हो रहा है। तो ये आपको ध्यान रखना है। फॉर एग्जाम्पल एम और आई आप यहाँ पे देख सकते हैं। Name of the author appears after the specific epithet that is at the end of the biological name and is written in an abbreviated form. Example, Mangifera indica Linn. यानी कि आपने यहाँ पर मैंगीफेरा इंडिका लिखा, अब ऑथर का नेम उसमें कैसे लिखा जाएगा? ऑथर का नेम उसके बाद में लिखा जाएगा इस तरह से। नेक्स्ट आपका इसके बाद जो इंपॉर्टेंट आता है वो है क्लासिफिकेशन की डेफिनेशन। तो क्लासिफिकेशन की डेफिनेशन में classification is the process by which anything is grouped into convenient categories based on some easily observable characters. जो कैरेक्टर्स बहुत ही ईजिली ऑब्जर्व किए जा सकते हैं उनके बेसिस में हमने उसको अलग-अलग कैटेगरीज में रखा है, जिसको हम लोगों ने समराइज फॉर्म में क्या कहा है, जिस प्रोसेस को हम लोगों ने क्या कहा है, क्लासिफिकेशन। अब जो पैरा आप लोगों को यहाँ पे सामने दिख रहा है ये पैरा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखना है। Hence, based on characteristics, all living organism can be classified into different taxa. अब जो अलग-अलग कैटेगरीज दी गई है ना, तो उनके नेम को यहाँ पे क्या कहा गया है, टैक्सा कहा गया है, या फिर आप उसको कह सकते हैं taxonomic category. This process of classification is known as taxonomy. Whole process जो क्लासिफिकेशन की उसको कहा गया है टैक्सोनॉमी, एंड हर एक लेवल को क्या कहा गया है, टैक्सोनॉमिक कैटेगरी। अब यहाँ पे जो टैक्सोनॉमिक कैटेगरी जो आपकी डिफाइन हो रही है, जो मॉडर्न टैक्सोनॉमी के लिए हम बात अगर करें तो हमारे लिए ये पांच चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। That is the external structure, internal structure, ये पूछा जाता है, राइट। ये असर्शन एंड रीजन में भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं और आपके थोड़े से जो लॉन्ग वाले क्वेश्चंस टाइप में आते हैं उसमें भी आप लोगों से इस तरह का पूछा जाता है। इंटरनल स्ट्रक्चर, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, इसके अलावा आपका स्ट्रक्चर ऑफ सेल, इसके अलावा आपका जो उसका डेवलपमेंटल प्रोसेस है वो भी इम्पोर्टेंट है, एंड इसके अलावा जो आपकी इवोल्यूशनरी जो उसकी इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन है, sorry that is the ecological information, उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की या स्पीशीज़ की इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन। तो यानी कि ये पांच पॉइंट आपकी मॉडर्न टेक्सोनॉमी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जिनके बेसिस में ही हम फिर उसके आगे काम कर सकते हैं या उसको टेक्सोनॉमिक कैटेगरी में रख सकते हैं। आगे उसके दिया हुआ है, hence characterization, identification, cla-, identification, classification and nomenclature are the processes that are basis, basic to taxonomy. तो टेक्सोनॉमी के लिए हमारी जो बेसिक चीज़ें हैं दैट इज द कैरेक्टराइजेशन, उसको कैरेक्टराइज करना, उसका आइडेंटिफिकेशन करना, उसको फर्स्ट ऑफ ऑल आइडेंटिफाई करना, राइट, देन आफ्टर उसको हमें नेम देना यानी कि उसका नॉमेनक्लेचर करना, and then are the basically process for the complete taxonomy process, यानी कि classification, nomenclature, identification and characterization, ये चारों प्रोसेस आपकी टेक्सोनॉमी के लिए बेसिक हैं। ओके, मॉडर्न टेक्सोनॉमी के लिए आपको क्या चाहिए था? External structure, internal structure, structure of cell, developmental process and ecological processes. ठीक है, आगे देखते हैं। अब आपका जो इंपॉर्टेंट है that is the human beings were since long not only interested in knowing more about different kinds of organisms and their diversities, but also the relationships among them. Human beings हमेशा दूसरों में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहता है, तो यहाँ पे यही बात कही गई है कि ह्यूमन बींग्स हमेशा से ऐसा रहा है कि वो दूसरे जो डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिजम्स हैं तो उसको जानने में, उसको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन उसकी लेने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड रहा है एंड उनकी डाइवर्सिटीज़ को जानने में भी इंटरेस्टेड रहा है। साथ ही साथ में उनकी रिलेशनशिप क्या है उनके बीच में, right, that also they want to know, they are very curious about it. This branch of study was referred to as systematics. अब जिस ब्रांच के अंडर में उन्होंने ये सारी स्टडी करी उसको कहा गया है systematics. The word systematics is derived from the Latin word systema. जो वर्ड आपका सिस्टमा है उससे आपका सिस्टमैटिक वर्ड लिया गया है, जो कि एक लैटिन वर्ड है। अब इस वर्ड का मेनली क्या है मीनिंग? इस वर्ड का मीनिंग है systematic arrangement of the organism. Organisms का एक सिस्टमैटिक अरेंजमेंट करना, उनको आइडेंटिफाई करके, उनको करेक्टराइज करके, उनका नॉमेनक्लेचर करके, उनको क्लासीफाई करके एक सिस्टमैटिकली उनको अरेंज करना, that comes under this process.
Linnaeus used Systema Naturae as the title of his publication. Very important, Systema Naturae पूछा जा चुका है किसका पब्लिकेशन है, तो that is of Linnaeus, right? उन्होंने इसमें ये चीज़ डिस्क्राइब की थी। The scope of systematics was later enlarged to include identification, nomenclature and classification, जिसमें बाद में क्या-क्या और इंक्लूड कर लिया गया था, जिसका कंप्लीटली जो स्कोप की अगर हम बात करते हैं तो that is identification, nomenclature and classification. Systematics takes into account evolutionary relationship between the organism. ये ब्रांच जो है ऑर्गेनिज्म की एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को, यानी कि उसका एवोल्यूशन होकर के वो कैसे आया है और वो कैसे रिलेटेड है आज के ऑर्गेनिज्म से, तो ये कंप्लीट स्टडी भी आपकी इसके अंडर में ही की जाती है। आगे देखते हैं, अब आता है आपका टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज। कौन कौन सी टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं, अब इसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। Classification is not a single step process but involves a hierarchy of steps in which each step represents a rank or category. ऐसा नहीं है कि क्लासिफिकेशन सिर्फ एक सिंगल स्टेप है, हमने क्लासिफाई कर दिया और हो गया, नहीं, इसके बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स हैं। अब ये जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स हैं और ये हर एक स्टेप एक रैंक या कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है। Since the category is a part of overall taxonomic arrangement, it is called taxonomic category. इसको क्या कहा गया है? टैक्सोनॉमिक कैटेगरी कहा गया है। एंड इस कंप्लीट डिफरेंट एक कैटेगरी तो होगी नहीं, कंप्लीट क्लासिफिकेशन में बहुत सारी कैटेगरीज होंगी। उन सारी कैटेगरीज को प्रॉपरली अरेंज करने के मैनर को कि ये इससे मिलता है, इसके बाद ये मिलता है, इसके बाद ये मिलता है, तो उस कंप्लीट मैनर को टैक्सोनॉमिक हायरार्की कहा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं that all categories together constitute the taxonomic hierarchy. Each category referred to as a unit of classification in fact represents a rank and is commonly termed as taxon. हर एक कैटेगरी को इंडिविजुअली क्या कहा गया है? टैक्सॉन कहा गया है। तो ये आप लोगों के लिए एक काफी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, आप लोगों को ध्यान रखना है। इसके बाद वाले पैराग्राफ में आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है, तो आगे देखते हैं। अब हमारा फर्स्ट लेवल आ गया, दैट इज द स्पीशीज। तो taxonomic studies consider a group of individual organism with a fundamental similarities. बहुत ही फंडामेंटल सी सिमिलरिटीज जिन ऑर्गेनिजम्स के बीच में देखी जाती हैं उनको एक ही स्पीशीज में रख दिया जाता है, राइट? यानी कि वो ऑर्गेनिज्म एक ही स्पीशीज को बिलोंग करते हैं। One should be able to distinguish one species from the other closely related species based on the distinct morphological differences. एक स्पीशीज यानी कि हमारे पास में सपोज दैट एक स्पीशीज 1 है और एक स्पीशीज 2 है, ओके? अब इन दोनों को हम एक दूसरे से डिफर कैसे करेंगे? उनके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर से। जैसी उनकी मॉर्फोलॉजी होगी उस कैरेक्टर के बेस पे हम इनको एक दूसरे से डिफर कर सकते हैं।
फिर आता है let us consider Mangifera indica, Solanum tuberosum, that is the potato scientific name, and Panthera leo lion. All three names indica, tuberosum and leo represent the specific epithets. अब इसमें जितने भी स्पीशीज हैं हमारी वो हमारी है indica, tuberosum and leo. While the first word Mangifera, Solanum and Panthera are genera, यानी कि इनके क्या है, जेनेरिक नेम है, represents another higher level of taxon और कैटेगरी, यानी कि जो इसकी स्पीशीज है वो एक लेवल को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो ये जेनेरिक नेम है यानी कि जीनस है वो उसके नेक्स्ट लेवल को यानी कि हायर लेवल को रिप्रेजेंट कर रही है। इसके बाद देखते हैं Each genus may have one or more than one specific epithet representing different organism but having morphological similarities. अब जो different genuses हैं, हमारे पास में एक जीनस है, उसके अंडर में हमने बहुत सारी स्पीशीजेज आ गई, कुछ ज़्यादा स्पीशीजेज आ गई, तो क्या होगा उनके बीच में क्या सिमिलैरिटी हम देख रहे हैं, मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज उनके बीच में देखेंगे, यानी कि एक जीनस के अंडर में जो स्पीशीजेज हैं उनके बीच में हमने मॉर्फोलॉजिकल सिमिलैरिटीज देख करके उनको एक जीनस के अंडर में रख दिया। For example, Panthera has another specific epithet called tigris and Solanum include the species like nigrum. यानी कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे दे दिया गया है आपको पैंथेरा लियो लायन के लिए था, पैंथेरा टाइग्रिस यानी कि एक टाइग्रिस भी अलग स्पीशीज है, लियो भी अलग स्पीशीज है, लेकिन उनको रखा किसके अंडर में गया है, पैंथेरा के लिए। ऐसे ही सोलेनम ट्यूबरोसम एक अलग है, सोलेनम नीग्रम अलग है, तो नीग्रम और ट्यूबरोसम दोनों अलग अलग स्पीशीज है, लेकिन उनको एक जीनस में रखा गया है, that is the Solanum. Next आता है हमारा जीनस, ओके, यानी कि स्पीशीज से जो ऊपर वाला लेवल है that is the genus. Genus comprises a group of related species which has more characters in common in comparison to species of other genera. किसी जीनस के अंडर में रहने वाली स्पीशीज, यानी कि एक जीनस वन है और दूसरी स्पीशीज अगर हमारी किसी जीनस टू के अंडर में है, तो जीनस वन के अंदर में जितनी भी एक दो तीन चार स्पीशीजेज हैं और जीनस टू के अंडर में जितनी भी एक दो तीन चार हमारी स्पीशीजेज हैं, तो जीनस वन की स्पीशीजेज के बीच में आपस में मोर कॉमन कैरेक्टर्स होंगे compare to the other genus species. यानी कि इसकी स्पीशीजेज में कॉमन कैरेक्टर्स ज़्यादा होंगे, इसकी स्पीशीजेज में आपस में कॉमन कैरेक्टर ज़्यादा होंगे, बट इन दोनों को अगर कंपेयर करें तो बहुत कम होंगे। आई थिंक आप लोग समझ गए होंगे इस बात को। We can say that genera are aggregates of closely related species, यानी कि हम कह सकते हैं जेनरा के अंदर हम उन स्पीशीजेस को रखते हैं जो क्लोजली रिलेटेड है। For example, potato and brinjal are two different species but both belong to the genus Solanum. मैंने आपको भी बताया था कि सोलेनम ट्यूबरोसम यानी कि पोटैटो के लिए है और आपका जो दूसरी है आपकी ब्रिंजल के लिए है, तो दोनों को ही रखा गया है किस जीनस के अंडर में, सोलेनम के अंडर में। नेक्स्ट आपका इसी तरह से दिया हुआ है, एक है आपका पैंथेरा लियो, दूसरा है आपका पैंथेरा पैराडस, लेपर्ड जिसे कहा जाता है, एंड जो थर्ड है आपका पैंथेरा टाइग्रिस।
इन तीनों स्पीशीजेस को एक ही जीनस पैंथेरा के अंडर में रखा गया है क्योंकि ये क्लोजली रिलेटेड थे आपके लियो भी, टाइग्रिस भी एंड पैराडिस भी। This genus differs from another genus Felis which includes a cat. इसी को अगर हम पैंथेरा वाली जीनस को कंपेयर करें किसी दूसरी जीनस, दूसरी जीनस यानी कि हमने इसको फेलिस से कंपेयर कर रहे हैं, तो ये इन दोनों से एक दूसरे में मैच नहीं करेंगी, ये उससे कंप्लीटली डिफर करेंगी। आगे देखते हैं फैमिली में। The next category, family, has a group of related genera with still less number of similarity as compared to the genus and species. Family में आपको जो सिमिलरिटीज मिलेंगी वो लेस नंबर में मिलेंगी सिमिलरिटीज अगर आप जीनस और स्पीशीज के कंपेयर में करें, क्योंकि फैमिली एक थोड़ा ब्रॉड टर्म हो गया जिसमें एक जैसी जीनस वाले कई सारे आ रहे हैं। For example, families are characterized on the basis of both vegetative and reproductive feature. ये लाइन इंपॉर्टेंट है, किसके बेसिस पे करा गया है? वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव फीचर के बेसिस पे। For example, three different genera, Solanum, Petunia and Datura. यहाँ पे तीन जेनरा आ गई, राइट। अब इनको एक फैमिली में रखा गया है and that family name is the Solanaceae. किस फैमिली में रखा गया है? सोलेनेसी में। Among animals, for example, genus Panthera comprising lion, tiger, leopard, जिसमें आते हैं ये तीनों, is put along with the genus Felis, जिसमें क्या आती है हमारी कैट्स आती हैं, इन द फैमिली फेलिडी। अब पैंथेरा को भी और फेलिस को भी, दोनों ही अलग-अलग को भी एक साथ रख दिया गया है एक ही फैमिली में जिसका नाम है फेलिडी। आगे आता है नेक्स्ट लेवल आपका ऑर्डर। इसमें बाकी आपका कुछ भी इंपॉर्टेंट लाइन नहीं है। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट लाइन है आपकी ऑर्डर में, ऑर्डर में जो आपकी इंपॉर्टेंट लाइन है that is the higher taxonomic categories are identified based on the aggregates of characters. उनके कैरेक्टर्स के बेस्ड करके आगे उनको आइडेंटिफाई किया गया है। Order being a higher category, order कैसी है? एक हायर कैटेगरी है। Is the assemblage of families which exhibit a few similar characters. अब एक फैमिली 1 हो गई, एक फैमिली 2 हो गई, एक फैमिली 3 हो गई, इनके बीच में कुछ बहुत ही कम कैरेक्टर्स हैं जो आपस में एक दूसरे से कॉमनली मिल रहे हैं। तो उन कैरेक्टर्स को देखते हुए हमने क्या किया, उनको एक ही जगह पे एक ही ऑर्डर में रख दिया, राइट। तो ये हुआ मतलब आपका ऑर्डर का। तो ये फैमिली से हायर लेवल का है। नेक्स्ट इसके बाद यहाँ पे कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है आपका। फिर आती है आपकी class. This category includes related order. अब सेम चीज यहाँ पे क्लास में अप्लाई की गई ऑर्डर्स के ऊपर। कुछ एक ऑर्डर 1 हो गया, एक ऑर्डर 2 हो गया, एक ऑर्डर 3 हो गया, ऑर्डर 4 हो गया, अलग-अलग नेम है उन ऑर्डर्स के। अब उन ऑर्डर्स में हमने देखा कि किनके बीच में कुछ कुछ सिमिलरिटीज मिल रही हैं, उन सबको उठा के हमने एक क्लास में रख दिया। So the category includes related order. For example, Primata comprising monkey, gorilla and gibbon is placed in a class Mammalia along with the order Carnivora that includes animals like tiger, cat and dog. यहाँ पे हमने प्राइमेटा में क्या क्या आ रहा था? मंकी, गोरिल्ला एंड गिबॉन आ रहे थे। कार्निवोरा के मेंबर हमारे टाइगर, कैट, डॉग ये सारे थे। तो इनको हमने एक ही क्लास में रख दिया।
और वो क्लास है हमारी मैमेलिया। नेक्स्ट आपका आता है फाइलम। फाइलम अब इससे भी ऊपर का लेवल हो गया, यानी कि phylum classes comprising animals like fishes, amphibians, reptiles, birds. सारे टाइप की फिशेस हो गई, सारे टाइप के रेप्टाइल्स हो गए, सारे टाइप के एम्फीबियंस हो गए, सारे टाइप्स की बर्ड्स हो गई, मैमल्स हो गए, इनको एक हायर कैटेगरी में रखा गया नेक्स्ट लेवल की, दैट इज द फाइलम। आगे देखते हैं इसमें फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बताया गया है कि all these based on the common features like presence of notochord and dorsal hollow neural system are included in the phylum Chordata. जो कॉर्डेटा के अंडर में रखे गए उन्होंने क्या चीजें देखी, बहुत ज्यादा कैरेक्टरिस्टिक तो नहीं देख सकते, बहुत ही लिमिटेड कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे तो क्या कैरेक्टरिस्टिक उन्होंने देखी, that is the presence of a notochord उन्होंने देख लिया, and then after dorsal hollow neural system उन्होंने देख लिया और उसके बाद में उसको इंक्लूड कर दिया, जिस जिसके पास में ये चीजें थी उन सबको रख दिया गया फाइलम कॉर्डेटा के अंडर में। फिर इसके बाद में in case of plants classes with a few similar characters are assigned to the higher category called the division. Plants के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, फाइलम की जगह पे डिवीजन यूज करते हैं। तो इसी तरह से उन्होंने प्लांट्स के लिए कुछ एक दो कैटेगरी डिफाइन करी कि ये जिसके पास में वो इस पर्टिकुलर डिवीजन में आ गया, तो इस हिसाब से इन्होंने इसको डिफाइन किया। अगर आप लोगों को लग रहा है कि इस तरह के वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो इसे लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करिएगा और फटाफट मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि किस चैप्टर का आपको एक्सप्लेनेशन पहले चाहिए। फाइलम के बाद अब हमारा जो लास्ट आता है that is known as the kingdom. Kingdom में जो लाइन इंपॉर्टेंट है वो सिर्फ ये लाइन है कि that highest category called kingdom Animalia in the classification of system of animals, right. जब क्लासिफिकेशन सिस्टम ऑफ एनिमल्स का किया जाता है तो उसमें किंगडम एनिमेलिया, उसमें सारे ही टाइप के एनिमल्स रख दिए गए हैं। The kingdom Plantae on the other hand is distinct and comprises all plants from various division. अब जितने भी डिफरेंट डिफरेंट डिवीजन्स के हमारे पास में प्लांट्स थे उनको एक अलग किंगडम में रख दिया गया, that is the kingdom Plantae. यहाँ पे आपको जो दिया हुआ है टैक्सोनॉमिक कैटेगरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा जी। दैट इज द सबसे लोएस्ट वाली क्या थी, स्पीशीजेस। सेम टाइप की स्पीशीजेस को रखा गया जीनसेस में। तो जीनस में भी अब जो एक दूसरे से थोड़े से कॉमन टाइप के जीनस देखे कि इनके कैरेक्टर्स मिल रहे हैं उनको उठा करके रख दिया गया एक ही फैमिली के अंडर में, जैसे सोलेनेसी में मिला था ना आपको, राइट। सेम इसी तरह से अब कुछ फैमिलीज को देखा गया, ओ ये फैमिली में ये कॉमन है कैरेक्टर, इसमें भी ये कॉमन है कैरेक्टर, इसमें भी ये कॉमन कैरेक्टर है, तो इन सबको उठा करके किसमें रख दिया गया, एक कॉमन ऑर्डर में रख दिया गया, राइट। इसी तरह से सेम टाइप के ऑर्डर में जो हमें थोड़े से कैरेक्टर्स दिखे, देख रहे हो आपकी जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते जा रहे हैं हमारे पास में जो वैरायटी है, यानी कि जो ऑर्गेनिज्म के स्पेसिफिक कैरेक्टर्स की वैरायटी वो बढ़ती जा रही है। सेम टाइप के ऑर्डर को उठा के रखा गया एक ही क्लास में। अब एक क्लास को उसमें फाइलम और डिवीजन में, एनिमल और प्लांट के बेसिस पे उसको फाइलम एंड डिवीजन में रख दिया गया। और उसके बाद फिर, फिर अगर एनिमल है तो किंगडम एनिमेलिया एंड अगर प्लांट है तो किंगडम प्लांटी में वो उसके अंडर में आ गया। सो ये आप लोगों को याद होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है जिसे हर दो तीन साल में क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहे हैं, वो आपकी इंपॉर्टेंट चीज है वो है आपकी ये table, organism with their taxonomic categories. भाई एक क्वेश्चन तो मिल ही जाता है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। यहाँ पे आपका देखिए कॉमन नेम दे रखे हैं, फिर उसका बाद कॉमन नेम मतलब जनरल नेम, लोकल नेम, फिर बायोलॉजिकल नेम, फिर genus, family, order, class, phylum और डिवीजन। बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ चार को ही डिफाइन किया गया और उनमें से क्वेश्चंस आ जाते हैं, तो आपको इसको बिल्कुल आंख बंद करके अच्छे से याद कर लेना है। पहला है आपका मैन, तो मैन का बायोलॉजिकल नेम क्या हो गया, होमोसेपियंस हो गया। आपके जीनस क्या है इसमें, होमो हो गई, और फैमिली इसकी क्या होती है, होमिनिडी होती है, राइट। एंड ऑर्डर क्या है, प्राइमेटा है, क्लास क्या है, मैमेलिया है, एंड डिवीजन क्या है, कॉर्डेटा है, राइट। नेक्स्ट आपका आता है हाउस फ्लाई, इसमें आपका नेम हो गया मस्का डोमेस्टिका, जीनस हो गई मस्का, यानी स्पेसिफिक एपिथेट क्या है, डोमेस्टिका, एंड इसकी फैमिली जो है मस्किडी है, एंड इसके बाद ऑर्डर डिप्टेरा है, इंसेक्टा इसकी क्लास है क्योंकि सारे इंसेक्ट्स हैं, एंड यानी कि इंसेक्टा क्लास में हर टाइप के इंसेक्ट्स को रख दिया गया होगा। इसके बाद आपका फाइलम जो है वो इसमें आता है ऑर्थोपोडा, सबसे बड़ा फाइलम है ऑर्थोपोडा, आप सभी को आई थिंक पता होगा ये। नेक्स्ट आपका आता है mango, that is Mangifera indica, Mangifera, and इसकी जो फैमिली है that is Anacardiaceae, then after Sapindales इसका ऑर्डर है, एंड डाइकोटिलिडन होता है तो डाइकोटिलिडनी इसकी क्या है, क्लास है, and, and then after division is the angiosperm. फिर उसके बाद में आता है आपका वीट, वीट का साइंटिफिक नेम हो गया ट्राइटिकम एस्टिवम या ट्रिटिकम एस्टिवम। फिर इसकी जो आपका जीनस है ट्रिटिकम हो गया, family is the Poaceae, order is the Poales, monocotyledon होता है एंड एंजियोस्पर्मी में आता है। तो आई होप कि अब आप लोगों को ये चैप्टर पूरा अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग इसमें कुछ चेंजेस चाहते हैं, कुछ और चीज़ें ऐड करना चाहते हैं, तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। So see you soon in the next video. Till then just stay tuned with me. Bye bye everyone.